हेलो फ्रेंटि आज की इस वीडियो में आपको वाछ इसको कंपैर करें गहा जिसकी ओल्ली स्मार्ट वोच इरे नियू स्मार्ट वेटे क्में व्योत फैर्म के तोनों में तो सबसे पहला फरक मैं आपको दिखा देता हूं कि smartwatch T55 है आप देखोगे तो इसके wallpapers देखोगे तो कितने slow change होते हैं और यही अगर आप new watch को compare करोगे तो देखिए आप इसके wallpapers कितने fast change होते हैं तो यह बहुत ही amazing है और आप इसमें खुद के wallpapers भी डाल सकते हो और T55 old smartwatch में आप खुद के wallpapers नहीं डाल सकते हो new में डाल सकते हो पर इसमें कुछ कास features नहीं है जीके इसमें live wallpapers है और भी कही सारे amazing wallpaper है मैंने यह वाला paper अपने phone से डाला था और इसमें job 12 hours का format देख रहे हो वो भी है और इसमें नहीं है आपको दिखा जाता हूं यह देखिए तो आज मैं अपसे इसकी features के बार मैं बात करूंगा तो सबसे पहले मैं आपको options में ले जलता हूं तो मैंने इसमें साधा mode खुली options देखने का और इसमें भी apple style का mode है तो मैं इसको भी साधा कर देता हूं तो यह FK यह watch का ना में FK 7-8 smartwatch और यह smartwatch T55 है तो अब मैं आपसे features के बार में बात करूंगा तो सबसे पहले मैं आपको बता हूंगा कि इसमें dial है phone book है heart rate है और इसमें running है basketball है badminton है table tennis है और यह सब features है exercise के यह music है और यह dual mode youtube के लिए connection है और camera है कि आप phone से कैसे operate करोगी camera अगर आप features की video देखे होगे तो आपको समझ में आ जाएगा और यहां है कि आप कुछ search कर रहे हो messages है तो यह सब features है तो इसमें कम features है और इसमें जाद है और more में reset है QR code बस इसमें इतने features है और अब मैं आपसे बात करूँ है इसके features के बारे में तो इसमें dial है messages है यह सब same features है जो इसमें exercise हो सब देखिए भी सब exercise है इसमें blood pressure heart rate यह watch में है और इसमें सिर्फ heart rate है तो यह आप weather भी देख सकते हो तो यह यह watch में music भी सुन सकते हो दोनों watch में music सुन सकते हो पर अब आपको बता हुआ कि आप display में जाके इसकी brightness भी बढ़ा सकते हो और कम भी कर सकते हो और इसमें आप time out भी बढ़ा सकते हो screen कितनी देर तक चालोनी चाहिए जबकि T55 smart watch में आप screen का time बढ़ा है कम नहीं कर सकते हो उतना ही रता है तो अब मैं आपसे बात करूँ इसमें Siri है तो guys अगर आप मेरे चैनल को विजट करोगे तो आप देखोगे कि यह watch google assistant Siri और Bexbees एंसम के assistant यह सब को connector लेता है इसमें motion sensor है कि आप watch को पहन के अगर flip करोगे तो watch का display को चलो जाएगा तो यह सब बहुती amazing features है यह watch में और अब मैं आपको बाहर लेकर आता हूँ तो आप यहां से यह देखे आप उपर जाओगे तो आपको remote capture reset power of option है मिल जाएगा और आप यहां देखोगे तो alarm time stop watch भी है इसमें fine divisor display है तो यह सब बहुती amazing features है और यह watch में सबसे खास features में से एक है कि इसमें calendar है यह watch में calendar भी है आप देख सकते हो कि यह watch में calendar है और अब मैं आपको दिखाऊंगा कि watch में आप languages भी change कर सकते हो इसमें mails भी है इसमें stop watch भी है और इसमें calculator भी है कि आप जो भी calculation करनी है आप आपकी watch से ही कर सकते हो तो यह भी बहुती amazing feature है तो आप देख सकते हो कि new watch में बहुत सारे features है और इसमें आप easily customize कर सकते हो तो अब मैं आपको दोनों watches के आप दिखा देता हूं कि दोनों watches के app कैसी है तो आप देख सकते हो दोनों watches के app का front side है तो यहां heart rate steps sleep यह सब है अब मैं आपको set में लिखे जाओंगा तो आप देख सकते हो कि दोनों watches connected है तो फॉर्स फीचर की बात करेंगे कि यह फीचर दोनों वाचेज में कि आप वाच को पहने कि ऐसा करोगे तो वाच का दिस्पले स्टार्ट हो जाएगा मैं आपको दिखा देता हूं आप देखी सकते हो कि मैने वाच को बस पेना ही अभी तो अब मैं इसको ऐसा करूगा तो देखना disappears इस बिख्ण हो जाईगा इसका display स्टार्ट होगा मैं बिना वाच को का बटन हाथ दबाए इसका display डिस्प्ले स्टार्ट कर दिया तो बहुती अमेजिंग फीचर है कि अगर आप वाच को ऐसे करोगे तो डिस्प्ले स्टार्ट हो जाएगा थोड़ा सा स्लोवर्क करता है ओल वाच में तो आप इसमें अलारम और आप यह दोनस में वाच इसको फाइंड भी कर सकते हो तो आप वाच इसको फाइंड भी कर सकते हो और इसमें अपने मेसेजिस पुश का एक उप्शन है कि आप कोई भी आपका मेसेजिस इसमें स्टार्ट कर सकते हो स्माट वाच टी-55 में पर यह दिखिए हैं वाटसप है फेस्बुक है इंस्टाग्राम है तो चालू कर सकते हो पर यह स्मार्ट वाच में आपको कुछ चालू करने की ज़रूत नहीं है आपको जो भी मेसेजिस चीव आ जाएगा और अलारम में सब पर मैंने वीडियो बनाई है सब सेटिंग्स पर इसमें एक खास फीचर है वो है कि आप यह वाच में आप वाल पेपरस डाल सकते हो और स्मार्ट वाच टी-55 ओल्ड वरजन में आप वाल पेपरस नहीं डाल सकते हो और यहां से कस्टमाइज पर भी क्लिक करोगे तो यहां से अप गैलरी सी भी ले सकते हो तो मैं आपको एक वाल पेपर सेट करके दिखाई देता हूं जैसी कि यह मिनियन्स का है तो मैं आपको यह सेट करके दिखा देता हूं तो यह मैंने टन कर दिया शौर और इसे मैं सेट कर दूँगा तो थोड़ा सा टाइम है सेट होने को तो आप देख सकते हो कि इजीली सेट हो चुगा है और यह बहुत ही अमेजिंग लग रहा है यह देखिए तो यह watch की खास बत ही है कि आप बहुत easily wallpapers change कर सकते हो फटा फट एकदम आपको कुछ करने की जरुद नहीं है यह देखिए easily आप crown को गुमा हो और आप crown को भी नहीं गुमाना तो आप यह से चेंज कर सकते हो अब देखोगे कि बहुत ही easy और बहुत ही अच्छा है तो इसमें आप easily wallpips भी set कर सकते हो और smart watch का जो new version इसमें set कर सकते हो पर उसमें भी sub features ऐसी है उसमें बस इतना है कि एक new feature है जिसका नाम है dial settings उससे आप कर सकते हो और यह app की एक और खास बात है कि आप watch की charging भी देख सकते हो और अगर आप यहां मी में जाओगे तो आप यहां पूरे फीचर देख सकते हो जैसे कि आप सफ़वर अपडेट कर सकते हो मैप, सेटिंग, हेल्प, नोटिफिकेशन की सेटिंगी सब यहां से आप मैनेज कर सकते हो और यहीं FitPro एप में, Old Smart Watch के एप में, यहां यूजर प्रोफाइल होता है और यहां सब मोशन होता है, अगर आप इसे साइन इन करोगे तो यहां मैप खुल जाएगा और अप जब वाच पहनोगे तो आप आप को मैप दिखेगा कि आप कहां का जा रहे हो वाज़े तो आप यह सब फोन से भी कर सकते हो अगर आपके बास एंसम का फोन है तो इसमें, हल्ट आप में भी आप यह सब कर सकते हो तो गाइस, अगर आपका मेरी वीडियो पुसंद आई तो हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करो बेल इकोन को प्रेस करो लिटेस नोटिफिकेशन के लिए थैंक्स पर वाचिंग प्लीज सब्सक्राइब तो मैं चैनल प्रेस बेल इकोन पो लिटेस नोटिफिकेशन थैंक यू